बुड मॉर्निंग स्टूडेंट मैसल सीमा मिश्रा फ्रम शिजोती एजुकेशनल ग्रूप तो बच्चों अब हम आ जाते हैं अपनी बुक पर जहां हमें पुस्तक कारे करना है आप सभी अपनी बुक में पेस नंबर 43 ओपन करेंगे तो हम वहाँ पर देखेंगे सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पर मोखिक प्रश्न नंबर 1 पर भारत के राष्टिय पशु का नाम क्या है उत्तर लिखेंगे आप लोग बाग नंबर 2 बाग किस प्रजाती का पशु है उत्तर है बिल्ली प्रजाती का प्रश्च नमबर तीन बाग अधिकतर किस समय शिकार करता है तो इसका उत्तर होगा रात में प्रश्च नमबर चार शिकार को चीरने फारने में बाग के कौन से अंग सहायक होते हैं यानि कौन से अंग सहायता करते हैं जिससे वो जो भी शिकार कर रहा है उसे अच्छे से चीर फार सकता है पंजे और दाथ क्योंकि पंजे उसके जो नाखुन होते हैं काफी नुकीले होते हैं और दाथ भी बड़े पैने होते हैं प्रेश नमबर पांच, भारत सरकार ने बाग को कैसा पशुगोशित किया है, तो वो है संग्रक्षित, यानि उससे सुरक्षा दी गई है, संग्रक्षित, बाग पर योज़ना में कौन से नेशनल पार्क शामिल है, तो नमबर एक पे है, जिम कार्बेट, बाधाउगर्ट, जहां हमें दिये गए हैं प्रेश्ण सही उत्तर पर सही का निशान लगाईए, तो आप सभी यहां ऑप्शन यानि की विकल्प दिये गए हैं, तो हम देख रहे हैं कर, बाग कैसा पशुगोश है, यहां तीन विकल्प दिये गए हैं, शाकाहरी, मासाहरी, सर्वभक्षी, यहां कैसा पशुग है, सही आंसर है, मासाहरी, तो मासाहरी पे हमने राइट का निशान लगाया, ख, किस सरकारी परियोजना में बाग को संगरक्षन दिया जा रहा है, तो वो है बाग परियोजना, प्रेश्ण अमबर ग, छोटी आईउ में बाग के बच्चे कैसे पढ़ते हैं, तो यहां हम देख रहे हैं, विकल्प में बिल्ली जैसे, बंदर जैसे, भेडिये जैसे, तो सही आंसर है इसका बिल्ली जैसे, कैसे दिखाई देते हैं, जैसे बिल्ली के बच्चे होते हैं, छोटे, वैसे ही बाग के बच्चे जब छोटे होते हैं, वो बिल विकल्प है आदे भाग में, एक चौथाई भाग में, तीन चौथाई भाग में, तो सही उत्तर है आदे भाग में प्रश्न नवर दो देखते हैं बच्चों, हाँ या नहीं में उत्तर दीजिए तो यहाँ देख रहे हैं हम क, बाग भारत का राश्ट्य पश्यू है यह तो हम सबको पता है, तो यहाँ हम लिखेंगे, हाँ, ख, बाग के शरीर की बनावट और चाल भेडिये जैसी होती है नहीं, उसकी जो बनावट है वो किस तरीके से धारीदार बनीवी होती है ग, बाग कभी कभी हाथियों के जुन्ड पर भी आकरमन कर देता है हाँ, बड़े सारे हाथी, कितने बड़े होते हैं हाथी, लेकिन वो उसके विशाल का शरीर को देखकर भी नहीं ड़ता और उनके जुन्ड पर भी आकरमन कर देता है गह बाग अपने शिकार पर धीरे से वार कर देता है नहीं वो धीरे से नहीं बहुत तेजी से वार करता है आगे देखते हैं बच्चो हम तो अब हम आजाते हैं बच्चो आंत्रिक प्रश्ण पर तो आप सभी ये अंत्रिक प्रश्ण अपनी बुक में नोट डाउन करेंगे प्रश्ण नमबर एक है बाग के नाखून कैसे होते हैं पेज नमबर 41 जो आपकी बुक के अंदर पेज नमबर 41 दिया है वहाँ आप इन प्रश्णों को लिखेंगे उत्तर अत्यधिक पैने और इस वक को हमें कौपी वक में भी करना है प्रश्ण नमबर 2 बाग दूर से सूम कर क्या अनुभाव कर लेता है पेज नमबर 41 पे ही है ये भी तो उत्तर है अपने शिकार का प्रश्ण नमबर 3 बाग परियोजना में शामिल नेशनल पार्क के नाम लिखिए ये आपके पेज नमबर 42 पर दिया गया है तो नमबर 1 पे है जिम कारवेट नमबर 2 पे है बाधावगड और नमबर 3 पे है रंधंबोर आगे आजाते हैं बच्चों हम कॉपी वर्क पर तो आप सभी को अपने कॉपी में बहुत ही सुन्दर अक्षरों में ये कारे करना है सबसे पहले हम देखते हैं नमबीन शब्द नमबर 1 पे है रास्टिये दो पे लक्ष, तीन पे प्रजाती, चार पे पसंदीदा, पाँच प्रतीक, छे पे है निरंतर, साथ अंदाधुन, आठ सहयोग, नौ पे है संगरक्षन और दस पे है राजिस्थान ये हमारे नवीन शब्द हैं आगे चलते हैं हम शब्दार्थ पर नमबर एक पे दिया है चौकन्ना, चौकन्ना का अर्थ होता है सावधान, नमबर दो पे दिया है प्रयास या जिसे हम कहते हैं कोशिश, नमबर तीन पे है मासाहरी, मास खाने वाला, नमबर चार पे है सहायक, सहायक का अर्थ होता है मददगार आगे आजाते हैं बच्चों, नमबर पांच पे है संगरक्षित यानि की सुरक्षित नमबर छे पे हैं प्रतिबंद, प्रतिबंद का अर्थ होता है रोक लगाना अब आजाते हैं कव पे निमलिखित प्रशनों के उत्तर लिखिए आप आपको प्रशन उत्तर करने हैं तो यहां प्रशन नमबर एक पे देखते हैं बाग कौन कौन से जानवरों का शिकार करता है तो यहां उत्तर में देखेंगे बाग जंगली भैसा, जंगली सुवर, हिरन और हातियों का शिकार करता है तो ये जितने भी जानवर है उन सब का शिकार कौन कर सकता है बाग करता है प्रिशनमबर दो बाग अपने लक्ष को पाने के लिए क्या करता है तो उत्तर है बाग अपने लक्ष को पाने के लिए निरंतर प्रयास में लगा रहता है यानि कि वह हार नहीं मानता और कोशिश करते रहता है प्रिश्च नमबर तीन भारत में बागों की संख्या घटने का क्या कारण है तो तर देखते हैं भारत में बागों की संख्या घटने का प्रमुक कारण वनों की अंधादुन कटाई यानि जो वन है जंगल है वो दीरे दीरे खतम होते जा रहे हैं वो धन के लालच में इनका शिकार करना है यानि धन के लालच में सभी लोग क्या करते हैं इनका शिकार करते हैं जिससे इनकी संख्या घटती जा रही है प्रिश्ट No.4, सरकार ने बागों को बचाने के लिए क्या उपाय किये हैं? उत्तर है, सरकार ने बागों को बचाने के लिए उनके शिकार पर प्रतीबंद का अर्थ मैंने बताया था रोक यानि की प्रतिबंद लगा दिया है साथ ही कई वन छेत्रों में इसे संग्रक्षन भी प्रदान किया गया है यानि इनकी सुरक्षा भी की जा रही है आगे आ जाते हैं वर्चों शब्दा वाक्य प्रियोग पर तो यहां हम देख रहे हैं ख में निमलिकित शब्दों से वाक्य बनाईए मैं आपको यहां शब्द बता रही हूँ और कैसे उसको वाक्य बनाते हैं इसी तरीके से कारे आपको कॉपी में भी करना है तो यहां लेते हैं हम नंबर एक पर राष्टिय भारत का राष्टिय पक्षी मोर है नंबर दो पे देखते हैं प्रयास सफलता प नमबर चार पे है प्रतीबंद जानवरों के शिकार पर प्रतीबंद है यानि रोक लग गई है पाँच पे है सहयोग हमें सबका सहयोग करना चाहिए तो बच्चों अभी हमने देखा पाटछे का बुक वर्क और कॉपी वर्क और मुझे आशा है बच्चों आपको अच्छे स समझ में आया होगा धन्यवाद